नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल में, जहां हम आपके लिए लाते हैं ज्यान वर्धक और मनुरंजक कंटेंड, जो आपके जीवन को बहतर बनाने में मदद करेगा। अगर आप नई जानकारी लेने में रुची रखते हैं, तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। हमारे चैनल का उदेश्य है, आपको न केवल नई जानकारियों से अवगत कराना। जमशेद्पुर के टाटा नगर रेलवे स्टेशन के लिए 15 सितंबर 2024 का दिन एपिहासिक रहेगा। जब आजादी के बाद 87 वर्षों में पहली बार कोई प्रधानमंत्री स्टेशन पर कार्यक्रम में भाग लेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी टाटा नगर स्टेशन से टाटा पटना वंदे भारत एक्स्प्रेस समेथ 6 नई वंदे भारत ट्रेनों को हरी जंडी दिखा कर रवाना करे। टाटा नगर स्टेशन जिसे पहले कालिमाटी स्टेशन के नाम से जाना जाता था कि स्थापना अठारो सोई खेंदई में हुई थी केको तेंटीस वर्षों के सफर के बाद यह स्टेशन एक छोटे से रेलवे स्टेशन से ए वन प्लस ग्रेड वाले महत्वपूर्ण जंक्शन के रूप में विकसित हो चुका है दो जनवरी 1919 को भारत की ततकानीन गवर्नर, जनरल और वायस राइट, लॉर्ड चेंस फोड टाटा नगर रेलवे स्टेशन हावडा नागपुर और हावडा मुंबई जैसे प्रमुख रेलमार्गों पर स्थित है यह प्रति दिन अडास्टी जोडी एक्स्प्रेस और मेल ट्रेनों का आवा गमन करता है जिसमें प्रति दिन औसतन 45,000 यात्री सफर करते हैं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेर करना न भूले अपनी राय और सुझाव कमेंट्स में जरूर बताएं ताकि हम आपके लिए और भी बहतर कंटेंट ला सके हमारे चैनल मैनिश किचिन को सब्सक्राइब करें और नए अपडेट्स के लिए घंटी के आइकन पर क्लिक करें अगली बार फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ तब